आज हम लोग linear equation in two variables से related कुछ questions देखेंगे इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने कुछ method देखा था graphically, substitution, elimination यहाँ पे मैं कुछ important questions के बारे में थुदा बताऊंगा जैसे यह fraction में आपको देख सकते हैं जो number आपका fraction में हैं इससे related इस type के question को भी आप लोग बनाएंगे इस type के question को मैं यहाँ पे थुरा बताऊंगा कि यह कैसे बनेगा that is, इस question को आप लोग जो देख रहेंगे यह fraction form में है इससे हम लोग एक यानि AX plus BY plus C is equal to 0 इस form में लाने का परियास करेंगे उसके बाद इसे हम लोग जिस method से आपको अच्छा लगे अगर method अगर question में दिया भी हो using substitution method, using elimination method उससे आप लोग solve कर सकते हैं नहीं दिया हो, तो आप जो भी method है उसका आप लोग use कर सकते हैं तो बच्छो सबसे पहले आप यहां पर देखेंगे, question है question है, यहां पर solve for X and Y 5 by X plus Y minus 2 by X minus Y equal minus 1 15 by X plus Y plus 7 by X minus Y equal 10 यह हमारा question है, तो इसे हम यहां पर आप देखेंगे 5 by X plus Y को हम 5 into 1 by X plus Y लिख सकते हैं और 1 by X plus Y को हम U मानेंगे, ऐसे ही बनाएंगे, U मानेंगे और फिर हम 2 और X minus Y, that means 2 into 1 by X minus Y इसे हम क्या मानेंगे, इसे हम U मान के चलेंगे, इसे हम V मान के चलेंगे इस टैप से भी बना सकते हैं, U, V या जैसा आप लोग को लगे, वो आप लोग यहां पर मान लेंगे, क्योंकि यहां पर आप देख रहे हैं, first equation में, जो है X plus Y, यहां भी X plus Y, X minus Y, यहां भी X minus Y, तो इसे हम सबसे पहले, at this drop देखेंगे आप लो late, 1 by X plus Y is equal to U, यानी 1 by X plus Y को हम U, and 1 by X minus Y is equal to V, भी मान देख हमें एक विशन मिलेगा, हमें भी बिलेगा बच्चों, 5, U minus 2V is equal to minus 1, and 15, U minus 7V is equal to 10, यहां पर हमें इसे first equation, और इसे हम second equation मानेंगे, यह हमारा क्या मिलाव, 5U minus 2V, 15U minus 7V is equal to 10, first and second equation, इसके बाद, आप देखेंगे, बच्चों, यहां पर तुका equation जादा होगा, जाख मेंसे, यह two equation होगा, फिर इसके बाद हमें U और V का value निकालेंगे, फिर उसके बाद U का value यहां पर रखेंगे, तब हमें जो equation ही लेगा यहां से, फिर हमें X और Y का value यहां पर उठ होगा, तो सबसे पहले हम इस equation से देखते हैं, हमें क्या मिला, हमें मिला 5U minus 2V equal minus 1, 15U minus 7V equal 10, तो हम यहां पर, हम यहां पर elimination method को यूज़ कर रहे हैं, मैं यहां पर elimination method यूज़ कर र net करने के लिए, that means 7 को, 7 को हम first equation से और 2 को हम second equation से multiply करते हैं, that means यहां पर, multiply 7 by first equation, multiply by 7 in, in first equation and, and 2, 2, in second equation, second equation, तो 7 को, अगर हम first equation से multiply करते हैं, तो हमें मिलेगा 35U minus 14V, 14V, और 7 को minus 1 से करेंगे, तो हमें मिलेगा minus 1, फिर इस 2 को 15 से करेंगे, तो बच्चों हमें मिलेगा 30U plus, हम फिर 7 से करेंगे, इस 2 को 7 से करेंगे, तो 14V is equal to, इस 2 को 10 से करेंगे, तो यह हो गया 20, अब यहां पर हमें जो equation मिला, तो आप देख सकते हैं, V, coefficient, V, coefficient, 14 और 14 डाफिन से equal है, इसे cancel करने के लिए हमें क्या करना परेगा, इसे हम plus करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, 14 और 14, cancel, और यहां पर हमें क्या मिलेगा, 65U is equal to, यह positive है, आप देख सकते हैं, आप यहां पर देख सकते हैं, यह हमारा 20, यहां पर 7 होगा, 7 से multiply करेंगे, 7 से multiply करेंगे, तो यहां पर 7 होगा, फिर हमें यहां पर क्या मिलेगा, 13, that means, U is equal to 13 by 65,ową बाइब भाइफ, यानि हमें U का वैलू 1 by 5 मिला, हमें क्या मिला बच्चों, U का वैलू हमें 1 by 5 मिला, इसके बाद हम V का वैलू निकालेंगे, V का, और फिर U का वैलू यहाँ पर रखेंगे V का value यहाँ पर रखेंगे फिर जो हमें equation मिलेगा फिर उससे हम उस पर put करेंगे तो V का value निकालने के लिए हम इन दोनों में से first या second equation को use कर सकते हैं मैं first equation को, मैं यहाँ पर first equation को ले रहा हूँ that means from, from first equation हमारा first equation क्या है 5U minus 2V equals minus 1 minus 1 5U minus 2V equals minus 1 U कर रहे लो, 1 by 5 that means 5 into 1 by 5 minus 2V is equal to minus 1 1, 1, यहाँ पर कैंसे लोगिया 1 minus 2V is equal to minus 1 और यह positive में है, move करेगा तो हमें negative that means minus 2V is equal minus 1 minus 1 minus 2V is equal minus 2 that means V is equal to आप देख सकते हैं यह minus 2 by minus 2 यह हमारा cancel हो गया 1 that means V is equal to 1 हमें V और U का value मिला हमें V और U का value मिला अब बच्चो इसे V और U के value को हम यहाँ पर रखेंगे next step को हम देखते हैं तो आप लोग इसको एक बार देख सकते हैं इसके बाद हम लोग next step को हम लोग देखेंगे तो बच्चो इसके बाद हम लोग जो वैलू है उसको हम यहाँ पर रखते हैं इसके विशन पर देखेंगे मैं इसको इरेज करते रहा हूं यह हम आसानी से एक्स और वाई का वैलू इसके बाद हम लो निकाल सके यू और दी का जो वैलू है उसे मैं एसे होने रहा हूं list ये 1 1 U is equal to 1 by x plus y 1 by x plus y is equal to U or U is equal 1 by 5 x plus y is equal to 1 by 5 that is 5 cross multiplied plus 1 by U तो हमें x plus y is equal to 1 इससे हम third equation लेते हैं इससे हम third equation इसे में raise करते हैं value जो है मैं यहां पे रख रहा हूं और इस इसके बाद u 1 by x minus y is equal to u इससे हम लेकर जरेंगे 1 by x minus y is equal to v यहां पे v है and v is equal to 1 तो 1 by x minus y is equal to v की जगा जो हमें 1 बिला वो loss multiplied x minus y is equal to 1 यह हमारा fourth equation रहा बच्चो यह हमें fourth equation बिला अब इस दोनो equation को अगर हम solve करते हैं तो हमें x और y मिलेगा तो equation इसमें ज़्यादा आएगा इसके बाद भी अगर आप लोग जो question solve करेंगे तो हम यहाँ पर third और fourth equation को हम यहाँ लेके चलते हैं हमारा third equation इसको मैं थोड़ा erase कर देता हूँ यहाँ आप लोग समझ सकें अच्छे तरीके से इसको question को भी यहाँ पर non equation from equation from and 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 fourth from equation third and fourth third of four equations क्या मिला x plus x plus y is equal to five and x minus y is equal to one इसे हम क्या करेंगे इसे हम plus कर देना है वाल बेरे वाल हमारा cancel that means two x is equal to five for one six x is equal to six by two cancel हो गया three हुआ यहाँ पे हमें x का value हमें x का value बिला हमें x का value मिला अब यह जो हमारा equation है एक equation को हम लएंगे third या four तो हमें y का भी value मिल जाएगा अब देख सकते हैं x का value यहाँ पे three हुआ फिर से हम यहाँ पे from third equation third equation को लेते हैं यह हमारा third equation क्या है x plus y is equal to five उसे भी इरिज कर दे रहाँ x का value बच्चों कितना है three यहाँ पे x की जगह हम three plus y is equal to five move करेंगे y is equal to five minus three and y is equal to two हमें y का value और हमें x का value यहाँ पे मिला तो यह बच्चो लीने इक्विशन टू वेरिएबल से रिलेटे एक कोश्चन जो मैंने स्वाट किया प्रेक्टों से तो सबसे पहले हम किस फॉर्म में करेंगे x plus by plus c के फॉर्म में पर सबसे पहले उसको create करेंगे फिर उसके बाद जिस अगर कोश्चन में दिया हो कि आप उसे elimination matter से बनाएं तो elimination matter से बनाएंगे अगर आपको कोश्चन में दिया हो substitution matter से बनाने के लिए तो आप उसे substitution matter से बनाएंगे that's it